कि अब इसके साथ दो चटनी देंगे कि अब दोस्तों मैं आजाओ आगरा आगरे में यह मैं भी निकल के जा रहा था तो यह भाईया है यह होट डॉक का ठेला लगाते अपना इस पर यह पेटी और बर्गर भी शेल करते हैं तो चलिगा इनसे बात करते हैं भाईया कितने टा दी हिविव जेंहें मतलब कितना ताइम होगे आपको यह ठेला लगाते हुए 550 साल से आप यह December रहार थे करते हो पढ़ाई नहीं करते हैं क्यों अच्छा साधी होगी आपकी अच्छा तो उसे पढ़ाई की छोड़ दी आपने पढ़ाई की छोड़ दी क्यों पढ़ाई हो नहीं रहे थी पढ़ाई में कोई दमी नहीं था अच्छा पढ़ाई मतलब कम जो और थे अच्छा भाईया ने पढ़ाई छोड़ रखे तो तीन साल से ठेले लगा रहे तो आप देख सकते हैं कैसे ठेले को सजा रखा है इन्होंने यह होट डॉग है यह बर्गर है यह पेटीज है और यह ह सामने बहुत कौन कौनसी चेटनी है हरी लाल लाल चेटनी के साथ भाईया यह बेशते हैं हॉट डॉग को और पेडीज को तो बहुत हॉट डॉग बना दीजिए एक बढ़ी असा आप इसकी रेट की होट डॉग की दस और पेगा और यह बर्गर और पेडीज है आश्या ए आलू पनी भरा हुआ होता है कि भरते हैं सामने अच्छा बहरा होता है ना तो चले एक बना दीजिए पढ़िया था यह यह क्या देशी की रिफाइंड में पहले इसको शेक आएंगे अच्छा आप देख रहे हैं रिफाइंड डाल दी भाईया ने इनका तबहा गर्म होता ही रहता है यह 24 गंटे तो रिफाइंड पे इन्हों ने डालके होट डॉक शेक दिया है देखने में ही काफी टेश्टी लग रहा है इसमें पणीर भई और आलू भई भई है इसमें हॉटॉग में और यह सिर्फ और कोई यादा रेट भी नहीं है और देखे का बईया में शेक दिया है अब इसके साथ दो चटनी रेंगे आप कभी इनसे मिलना चाहें या इनके पास हॉट डॉग पेडिज या वरकर खाना चाहें तो एम जी रोड पे भाईया आप भाईया कोई प्रॉपर जगा या फिस चलते फिरते हैं अब भाईया चलते फिरते रहते हैं अब टेला लगाता कर आपको कभी भीया मिलें आप जासे कि आप इनके पास जरूर आईएगा तो इनका जो हॉट डॉग है इसको टेस्ट कीजेगा पेटी से बरकर रहे हैं तो चल करता हूं मैं अपनी वीडियो फिनिस करता हूं अगर आ यू